हलो दोस्तो इस यूडियो में आपको बताने वाला हूं कि रेविट अर्किटेक्चर के अंदर अगर आपका प्रोपर्टी बार और आपका प्रोजेक्ट ब्राउजर बार हड जाता है तो उसको वापिस कैसे लेके आए तो उसके बारे मैं आज बात करने वाले हैं तो आप द कर देता हूं तो यहां पे स्क्रीन आप देख पा रहा हैं कि राइक प्रोपर्टी हो जारी है लाने क्लिए प्रोपर्टी क्रें करना है तो आप देख पाएंगे था उसको फो blah-a त्रपित खोंडे करだからula या र के ब्राउजर के अंदर eg करना है और यहां पे ब्राउजर प आप यहां पर लेके आएंगे, साइड पे तो आपका यहां पर फिक्स हो जाएगा, अगर दुबारा में इसको ग्लोज करता हूं, वापिस लेके आना है, तो दूसरा भी क्या है, कि आप व्यू टैब में जाएं, यूजर इंटरफेस में जाएं, प्रोजेक्ट ब्राउजर अपर पे कलिक करेंगे, तो आपका प्रोजेक्ट ब्राउजर आ जाएगा, इसको अब दुबारा से से इड़्जेस्ट कर सकते हैं, इसको अब यहां पर क्लिक एंड होल्ड करके, इसको साइज को increase और decrease कर सकते हैं, कुछ इस तरीके से यहां पर, कुछ इस तरीके से यहां आपका properties and project browser यहाँ cav發 worrying अगनेjust Home projective browser यहाँ भी fix हो सकते हैं कुछ की इस तरीके से उसके बाद आप एक और तरीका कर सकते हैं यहाँ पर track करके आप इसको ओपर fix कर सकते हैं तरीके से या फिर जैसे भी आपका मन करें जहां पे भी आपका फिक्स करने का मन करें आप उसको उसी तरीके से फिक्स कर सकते हैं जहां पे भी आपको मन करें मतलब यह डिपेंड करता है आपके उपर कि आप किस तरीके से चीजों को देखना चाहते हैं अलग से देखना चाह तो इस तरीके से आप properties बार को और project browser को यहाँ पे ले के आ सकते हैं, close कर सकते हैं, वापिस right click करके project browser पे जाके यहाँ पे click कर सकता और वापिस आ सकता और इसको वापिस से आप इसको ड्रैक करके इसको पढ़ा कर सकते हैं, तो यह काफी student की problem थी, जो मैने यहाँ पे अभी solve की आशागवर तर वीडियो अच्छे लगी होगी, अगर वीडियो अच्छे लगी तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, शेर करें और कमेंट करें, बिल्पल मत भूलें, थैंकिय। देखने के लिए वीडियो, थैंकिय।